दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग Current Affairs का सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है 2022 के सभी खेल पुरस्कार, इससे रिलेटेड जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में एक बेल आइकन आएगा, उसे ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन पूछ लेते हैं। देखिए, क्वेश्चन है, भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके लिए उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल या फिर हरियाणा। दोस्तों, यदि आपको इसका आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, एशिया क्रिकेट विश्व कप 2022 का फाइनल खिताब किसने जीता? तो देखिए, एशिया क्रिकेट विश्व कप 2022 का फाइनल खिताब जो है ये श्रीलंका ने जीता है और ये इसका पंद्रहवां संस्करण था। आपको याद रखना है, इसका ये पंद्रहवां संस्करण था। विजेता श्रीलंका रहा है, उप विजेता जो है पाकिस्तान रहा है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए, इसका आयोजन जो है संयुक्त अरब अमीरात में किया गया था। कब से कब तक किया गया था? 27 अगस्त से लेकर 11 सितंबर 2022 तक जो इसका आयोजन किया गया था संयुक्त अरब अमीरात में। और श्रीलंका ने फाइनल मैच में पाकिस्तान को 23 रन से हराकर क्रिकेट एशिया कप 2022 जो है अपने नाम हासिल कर लिया है। तो आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, फुटबॉल टूर्नामेंट महिला एशिया कप 2022 का खिताब किस किस देश ने जीता है? फुटबॉल टूर्नामेंट महिला एशिया कप 2022 का खिताब जो है किस देश ने जीता है? तो ये चाइना ने जीता है और ये इसका बीसवां संस्करण था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए, इसका आयोजन जो है भारत में किया गया था। चीन ने दक्षिण कोरियाई टीम को फाइनल में तीन दो से हराकर फुटबॉल टूर्नामेंट महिला एशिया कप 2022 का खिताब जो है जीता है। आपको याद रखना है, तीन दो से हराकर जो है फाइनल में चाइना ने दक्षिण कोरिया के टीम को तीन दो से हराकर जो है फुटबॉल टूर्ना टूर्नामेंट महिला एशिया कप 2022 जो है जीता है। अगला क्वेश्चन है, टाटा आईपीएल 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? टाटा आईपीएल 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये गुजरात टाइटंस ने जीता है। याद रखना है, गुजरात टाइटंस ने टाटा आईपीएल 2022 का खिताब जीता है और ये इसका पंद्रहवां संस्करण था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए, इसका आयोजन जो है ये भारत में किया गया था। गुजरात टाइटंस ने राजस्थान रॉयल्स को टाटा आईपीएल 2022 के फाइनल मैच में सात विकेट से हराकर आईपीएल 2022 का जो है खिताब, आईपीएल 2022 का खिताब जो है अपने नाम कर लिया है। सात सात विकेट से हराकर, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अंडर सेवेंटीन महिला एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 इसका खिताब किसने जीता है? तो देखिए इसका खिताब जो है भारत ने जीता है, आपको याद रखना है। अंडर सेवेंटीन महिला एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 किस, इसका खिताब किसने जीता है? भारत ने जीता है। ठीक है, भारत जो है प्रथम स्थान पर है। भारत जो है प्रथम स्थान पर भारत है 235 अंक के साथ। 235 अंक के साथ जो है भारत का स्थान पहला है। दूसरे स्थान पर जापान है 143 अंक के साथ। तीसरे स्थान पर मंगोलिया है 138 अंक के साथ। इसके अलावा भारत ने आठ स्वर्ण पदक, एक रजत पदक और एक कांस्य पदक के साथ जो है प्रथम स्थान पर आया है। भारत जो है पहले स्थान पर आठ स्वर्ण पदक, एक रजत पदक और एक कांस्य पदक के साथ जो है पहले स्थान पर रहा है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? याद रखना है आपको, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 की पदक तालिका में भारत जो है कौन से स्थान पर आया है? तो भारत जो है चौदह चौथे स्थान पर आया है, ठीक है। और ये इसका बीसवां संस्करण था, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो इस्तांबुल तुर्की में जो है इसका आयोजन किया गया था। पदक तालिका की बात करें तो देखिए पहले स्थान पर, इस पदक तालिका के पहले स्थान पर तुर्की है, जिन्होंने कुल सात पदक जीते हैं, जिसमें से पाँच जो है गोल्ड है और दो जो है ब्रॉन्ज है। याद रखना है तुर्की ने टोटल सात पदक जीते हैं, जिसमें से पाँच गोल्ड है और दो जो है ब्रॉन्ज है। दूसरे स्थान पर आयरलैंड है, इन्होंने कुल दो पदक जीते हैं, जिनमें से दोनों जो है गोल्ड है। तीसरे स्थान पर कनाडा है, जिन्होंने कुल दो पदक जीते हैं, एक गोल्ड और एक सिल्वर है। चौथे स्थान पर भारत है, भारत जो है टोटल तीन पदक हाथ प्राप्त किए हैं, जिसमें से एक स्वर्ण और दो कांस्य पदक, आपको याद रखना है। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बेल आइकन ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें। देखिए अगला क्वेश्चन है, एशियन ट्रैक साइकिल चैंपियनशिप 2022 में प्रथम स्थान किस देश ने हासिल किया? एशियन ट्रैक साइकिल चैंपियनशिप 2022 में प्रथम स्थान किस देश ने जो है हासिल किया है? तो पहला स्थान जो है जापान ने हासिल किया है। और ये इसका कौन सा संस्करण था? फोर्टी वनवा, इकतालीसवां संस्करण था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? एशियन ट्रैक साइकिल चैंपियनशिप 2022 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। भारत ने इस प्रतियोगिता में कुल नौ पदक जीते हैं, जिसमें से एक रजत है और आठ जो है कांस्य पदक शामिल है। याद रखना है इस प्रतियोगिता में भारत ने नौ पदक जीते हैं, जिसमें से एक रजत है और आठ जो है कांस्य पदक शामिल है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पह, पहले पैरा एथलीट कौन बने हैं? मार्च 2022 में पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बने हैं? तो ये बने हैं देवेंद्र झाझरिया, जो कि राजस्थान के हैं। देवेंद्र झाझरिया की बात करें तो ये जेवलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं। देवेंद्र झाझरिया जेवलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं। देवेंद्र झाझरिया ने पैरा ओलंपिक 2016 में और एथेंस पैरा ओलंपिक 2004 में गोल्ड मेडल जो है जीता है। 2016 और 2004 में जो है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, टेनिस टूर्नामेंट फ्रेंच ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? टेनिस टूर्नामेंट फ्रेंच ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ये राफेल नडाल ने जीता है और राफेल नडाल जो है स्पेन के हैं और ये इसका छब एक सौ छब्बीसवां संस्करण था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? पेरिस फ्रांस में जो है इसका आयोजन किया गया था। और महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो ईगा स्वास्टेक जो कि पोलैंड के हैं, इन्होंने महिला एकल वर्ग का खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में साफ अंडर 18 महिला चैंपियनशिप का खिताब 2022 किसने जीता? मार्च 2022 में साफ अंडर 18 महिला चैंपियनशिप की बात की जा रही है, तो इसका खिताब जो है इंडियन वोमेन टीम ने जीता है। कोई किसने जीता है? इंडियन वोमेन टीम ने जीता है। उप विजेता कौन रही है? तो उप विजेता जो है बांग्लादेश वुमेन टीम रही है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए इसका आयोजन जो है जम जमशेदपुर झारखंड भारत में इसका आयोजन किया गया था। साफ की बात करें तो देखिए साफ इसका फुल फॉर्म होता है साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन, जो है इसकी फुल फॉर्म होती है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मार्च 2022 में मार्च 2022 में आयोजित स्विस ओपन 2022 महिला सिंगल्स का खिताब किसने जीता? तो स्विस ओपन 2022 महिला सिंगल्स का खिताब जो है पीवी सिंधु ने जीता है। और उप विजेता कौन रहा है? तो उप विजेता जो है बुसानन ओग बैंक थाईलैंड जो है उप विजेता रहा है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? बेसल स्विट्जरलैंड में जो है इसका आयोजन किया गया था, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में आयोजित पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो देखिए मार्च 2022 में आयोजित पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली जो भारतीय महिला बनी है उनका नाम है पूजा जात्यान, जो कि हरियाणा की है। इन्होंने पहली मतलब तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए इसका आयोजन जो है दुबई में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, बैडमिंटन टूर्नामेंट उबेर कप 2022 का खिताब किसने जीता? बैडमिंटन टूर्नामेंट में जो है उबेर कप 2022 का खिताब किसने जीता है? दक्षिण कोरिया ने जीता है। और ये इसका कौन सा संस्करण था? उनतीसवां संस्करण था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए इसका आयोजन जो है बैंकॉक थाईलैंड में इसका आयोजन किया गया था। बैडमिंटन बैडमिंटन टूर्नामेंट में जो है थॉमस कप और उबेर कप आता है, ठीक है। थॉमस कप जो कि पुरुष पुरुष चैंपियनशिप के लिए और उबेर कप जो है महिला चैंपियनशिप के लिए होता है, आपको याद रखना है। दक्षिण कोरियाई महिला बैडमिंटन टीम ने चीन की टीम को तीन दो से हराकर दूसरी बार जो है इस खिताब को जीता है, आपको याद रखना है। जो बैडमिंटन टूर्नामेंट उबेर कप 2022 का जो खिताब है, दक्षिण कोरियाई महिला बैडमिंटन टीम ने चीन की टीम को जो है तीन दो से हराकर दूसरी बार जो है इस खिताब को जीता है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हीरो पुरुष हॉकी हीरो पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो दक्षिण कोरिया ने जीता है। और ये इसका कौन सा संस्करण था? तो इसका ग्यारहवां संस्करण था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए इसका आयोजन जो है जकार्ता इंडोनेशिया में किया गया था। दक्षिण कोरियाई दक्षिण कोरिया की टीम ने मलेशिया को दो एक से हराकर पांचवी बार जो है हॉकी एशिया कप का खिताब जीत लिया है। याद रखना है दक्षिण कोरिया की जो टीम है इन्होंने मलेशिया को जो है दो एक से हराकर पांचवी बार जो है एशिया कप का खिताब जीत लिया है, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है बहरीन पैरा बैडमिंटन 2022, ठीक है, बहरीन पैरा बैडमिंटन 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो देखिए इसमें भारत ने जो है कुल तेईस पदक जीते हैं, ठीक है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? इसका आयोजन बहरीन में किया गया था। बहरीन पैरा बैडमिंटन 2022 में भारत में कुल तेईस पदक जीते हैं, जिसमें सात स्वर्ण, तीन रजत और तेरह जो है कांस्य पदक शामिल है, ठीक है। बहरीन पैरा बैडमिंटन 2022 में जो है कुल तेईस पदक जो है भारत ने प्राप्त किए हैं, जिसमें से सात है स्वर्ण, तीन है रजत और तेरह जो है कांस्य पदक इसमें शामिल है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के चौहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? भारत के चौहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? राहुल श्रीवास्तव बने हैं। भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर भारत सुब्रमण्यम थे। भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर भारत भरत सुब्रमण्यम थे। और भारत के पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन थे? तो विश्वनाथ आनंद थे। तो याद रखना है तिहत्तरवें थे भरत सुब्रमण्यम। और पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन थे? विश्वनाथ विश्वनाथन आनंद थे, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, पुरुष अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? याद रखना है आपको, पुरुष विश्व पुरुष अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप 2022 इसका खिताब जो है भारत ने जीता है। उप विजेता टीम कौन रही है? इंग्लैंड रही है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए इसका आयोजन जो है sir Vivian Richard stadium Antigua, जो कि एंटीगुआ में है, sir Vivian Richard stadium Antigua में इसका आयोजन किया गया था। और भारत ने पांचवी बार पुरुष अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप जीता है। ठीक है, भारत जो है ये पांचवी बार जो है पुरुष अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप जीता है। कब कब जीता है? 2000 में, <clears throat> 2000 में, 2008 में, 2012, 2018 और 2022 में। आपको याद रखना है ये पांच बार जो है अंडर नाइनटीन पुरुष विश्व पुरुष अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप जो है जीता है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में BBC Indian sport women of the year award 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए मार्च 2022 में BBC Indian sport women of the year award 2021 से जो है ये मीराबाई चानू को सम्मानित किया गया है, जो कि एक वेट लिफ्टर है। याद रखना है मीराबाई चानू क्या है? वेट लिफ्टर है। BBC life time achievement award की बात करें तो कर्णम मलेश्वरी ने जीता है। BBC emerging player of player award Shefali Verma जो कि क्रिकेटर हैं, इन्हों इन्होंने जीता है। बीबीसी की बात करें तो देखिए इसकी फुल फॉर्म होती है British broadcasting corporation. British broadcasting corporation जो है बीबीसी की फुल फॉर्म होती है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में आयोजित आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 किसने जीता? मार्च 2022 में आयोजित आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 किसने जीता? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। उप विजेता टीम कौन रही है? इंग्लैंड रही है। इसका आयोजन कहाँ किया गया था? क्राइस्ट क्राइस्टचर्च न्यूजीलैंड में जो है इसका आयोजन किया गया था। आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो देखिए ग्रेग बार्कले जो है ये आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष हैं। आईसीसी की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए आईसीसी की स्थापना जो है पंद्रह जून दो हज़ार पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को जो है आईसीसी की स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में जो है इसका मुख्यालय है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, चौबीसवें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक 2022, चौबीसवें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक 2022 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? तो देखिए इसमें भारत जो है नौवें स्थान पर आया है। ठीक है, पहले स्थान पर कौन है? तो देखिए पहले स्थान पर यूक्रेन है, जो जिन्होंने कुल एक सौ अड़तीस पदक जो है प्राप्त किए हैं। और भारत जो है भारत जो है नौवें स्थान पर है, जिन्होंने कुल सत्रह पदक जो है इसमें प्राप्त किए हैं, याद रखना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, कुअर्तने गेम्स 2022 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? कुअर्तने गेम्स 2022 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो नीरज चोपड़ा ने ये स्वर्ण पदक जीता है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए इसका आयोजन जो है फिनलैंड में किया गया था। भारत के जैवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने कुअर्तने गेम्स 2022 में 86.69 मीटर दूर भाला फेंककर स्वर्ण पदक जो अपने नाम हासिल कर लिया है। ठीक है, नीरज चोपड़ा जो है जैवलिन थ्रोअर के खिलाड़ी हैं। इन्होंने कुआर्तने गेम्स 2022 में जो है 86.69 मीटर दूर जो है भाला फेंककर जो है स्वर्ण पदक जो है अपने नाम हासिल कर लिया है। ठीक है, तो दोस्तों ये थे 2022 के सभी खेल पुरस्कार, इससे related important question. I hope कि ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर इस वीडियो में बता देते हैं, आप सभी मैच कर सकते हैं कितने लोगों ने सही आंसर किया था। तो देखिए हमने क्वेश्चन आपसे पूछा था कि भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है। तो देखिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है। तो देखिए इसका आंसर होगा बिहार। ठीक है, बिहार जो है भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य है। तो दोस्तों आप मैच कर लीजिए कितने लोगों ने सही आंसर दिया था। तो I hope कि ये वीडियो जो है आपको पसंद आया रहेगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो है बगल में एक बेल आइकन आएगा, उसे ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।